हर हर महादेव। ज्योतिष शास्त्र में, वैदिक ज्योतिष शास्त्र में देव गुरु बृहस्पति का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान होता है और जीव के ये कारक माने जाते हैं, जो शुभ ग्रह भी माने जाते हैं। शनि के बाद में धीरे जो मंद गति से चलते हैं वो देव गुरु बृहस्पति है, गुरु ग्रह है। तेरह महीने लगभग एक राशि पर भ्रमण करते हैं। इस समय मेष राशि में गुरु अभी चल रहे हैं, किंतु एक मई से गुरु वृष वृष राशि में यानी वृषभ राशि में आ जाएंगे और वहीं वृषभ राशि में ही भ्रमण करने लगेंगे। एक मई से जो गुरु ग्रह अपनी राशि बदल रहे हैं या राशि में भ्रमण करने का स्थान जो बदल रहे हैं, वो उस उस परिस्थिति में किन किन राशियों पर कैसा कैसा असर पड़ेगा वो मैं आज आपको इस चलचित्र में बताने जा रहा हूं। आप ध्यान से श्रवण करें। वृष राशि में गुरु किस प्रकार से, जो एक मई से गुरु वृष राशि में आएंगे। guru ka gochar आपकी राशि में यानी वृष राशि वालों के लिए है, प्रथम भाव में हो रहा है और गुरु आठवें और एकादश भाव के स्वामी भी हैं। वृष राशि में गोचर आपके लिए विशेष लाभकारी होगा। वृष राशि वालों के लिए ये गोचर बहुत ही लाभकारी होगा। भौतिक सुख सुविधाओं में वृष राशि वालों को वृद्धि भी होगी, मन भी अच्छा रहेगा, मन भी शांत रहेगा। कुछ जो मन मुटाव किसी और से हो रखे हैं, किसी से भी हो रखे हैं, वो भी सुधरने लगेंगे। वैवाहिक जीवन में आपको अत्यधिक सुख भी प्राप्त होने लगेगा, आपका भाग्य भी उत्तम बना रहेगा। अब आते हैं हम Mithun rashi पर, जो guru ka gochar हो रहा है। तो Mithun rashi वालों के लिए क्या होगा? guru ka gochar Mithun rashi के जातकों के द्वादश भाव यानी बारहवें भाव में होगा। इस तरह से Mithun rashi के लिए सप्तम और दशम भाव के स्वामी होंगे। इस भाव में विराजमान देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि Mithun rashi वाले जातकों के चतुर्थ भाव, छठे भाव और अष्टम भाव पर होगी। समाज में Mithun rashi वाले को मान सम्मान भी प्राप्त होगा, सुख समृद्धि में वृद्धि भी होगी, लेकिन आपके खर्चे बढ़ जाएंगे। अब Mithun rashi मेरी भी है तो मेरे भी खर्चे बढ़ जाएंगे। चलो, नौकरी पेशा जातकों को नई नौकरी के अच्छे अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं, किंतु ऐसा ना करें कि ये फलादेश मैंने आपको बताया है तो आप घर पे निश्चिंत होकर बैठ जाए। कर्म ही प्रधान है, कर्म करते रहें, शुभ कर्म करते रहें। अब आते हैं kark rashi पर। kark rashi के जातकों के लिए मई माह से guru ka gochar किसी वरदान से कम नहीं है। guru ka gochar आपके लाभ स्थान में होने जा रहा है। यह आपके छठे और नवम भाव के स्वामी हैं। यहाँ से देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके तृतीय भाव, पंचम भाव और सप्तम भाव पर रहने वाली है। kark rashi के जातकों के लिए देवगुरु बृहस्पति का गोचर उनकी सभी इच्छाओं की पूर्ति करने वाला रहने वाला है। इस समय kark rashi वालों को अपने व्यवसाय में इच्छित लाभ प्राप्त होगा। बृहस्पति के इस गोचर के दौरान आपके घर में किसी नन्हे मेहमान का आगमन भी हो सकता है। देवगुरु बृहस्पति के प्रभाव से आपके वैवाहिक जीवन में सुख और आनंद की स्थिति भी बनी रहेगी और शत्रु पक्ष से यदि आप परेशान हैं, पीड़ित हैं, तो वो शत्रु भी आपके धीरे-धीरे आपसे दूर होते रहेंगे। और आपको विशेष ध्यान रखना है सभी को, भगवान का नित्य स्मरण 75 मिनट आपको भगवान को दिन में किसी भी प्रकार से देनी है। भगवान का नाम आपको लेना है, भगवान के सामने बैठना है, भगवान के लिए जो भी कर्म होते हैं भगवान की प्रार्थना के लिए वो आप सभी को करना है। इसी प्रकार से मैंने आपको जो गुरु बृहस्पति वृष राशि में आने वाले हैं 1 मई से, उसका आपको मैंने फलादेश बताया और किन किन राशियों पर क्या क्या असर पड़ेगा वो भी मैंने आपको बता दिया है। फिर भी यदि कोई बात हो ना समझ में आए तो मुझे कमेंट के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। हर हर महादेव।